चॉकलेट पर प्रोफ़िट मार्जिन। चॉकलेट एक ऐसी चीज है जिसे सब खाना पसंद करते हैं और छोटे से बच्चे से लेकर बड़े सभी उम्र के लोग चॉकलेट खाते हैं, इसलिए इसकी डिमांड अच्छी और सदाबहार चलती है। अब अगर आपका किराना स्टोर है तो उसमें बच्चों की चॉकलेट और टॉफी ना हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि प्यारे प्यारे बच्चों की मीठी मीठी चॉकलेट्स बेचने में आपको कितना प्रोफ़िट मार्जिन मिलेगा। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। चॉकलेट कई तरह की मिलती है। अगर हम एक दो रुपए वाली चॉकलेट और टॉफी की बात करें तो उनका जार आपको करीबन सौ रुपए में पड़ता है, जिसमें कि कम से कम एक सौ साठ पीस चॉकलेट होती है, मतलब कि एक जार से आपको लगभग साठ रुपए का प्रोफ़िट मार्जिन मिलेगा। अगर आप पांच जार लाते हैं तो आपको लगभग तीन सौ रुपए तक का प्रोफ़िट मार्जिन मिल जाएगा। कुछ ब्रांडेड चॉकलेट और टॉफी के जार जैसे पारले, कच्चा आम, इस पर पंद्रह रुपए का प्रोफ़िट मार्जिन मिलता है। मेंटोस की टॉफी की अगर बात करें तो ये एक सौ पचहत्तर रुपए का आता है, जिसमें एक सौ नब्बे पीस होते हैं, मतलब कि पंद्रह रुपए का प्रोफ़िट मार्जिन मिलता है। सेंटर फ्रेश की बात करें तो ये आपको एक सौ नब्बे रुपए का एक जार पड़ता है, जिसमें दो सौ दस पीस होते हैं, यानी कि आपको बीस रुपए का मार्जिन मिलता है। पांच रुपए वाली किट कैट चॉकलेट का पैकेट करीबन दो सौ साठ रुपए का पड़ता है, जिसमें कम से कम साठ पीस होते हैं, यानी आपको लगभग चालीस रुपए का प्रोफ़िट मार्जिन मिल जाएगा। दस रुपए वाली चॉकलेट की पैकेट की बात करें तो ये आपको तीन सौ बीस रुपए का पड़ता है, जिसमें छत्तीस चॉकलेट होती हैं, तो इसमें भी आपको लगभग चालीस रुपए का मार्जिन मिल जाएगा। तो आज हमने आपको अलग अलग तरह की चॉकलेट और टॉफी पर मिलने वाले प्रोफ़िट मार्जिन के बारे में बताया। तो आप भी अपने किराना स्टोर में बच्चों को लुभाने वाले चॉकलेट्स रखकर कमाएं अच्छा मुनाफा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करें और ऐसे और वीडियोस के लिए हमें कमेंट करके जरूर बताएं।
OkCredit, business okay है।